नमस्कार किसान भाइयों, कैसे हो आप सब। किसान भाइयों, आज की वीडियो में बात करेंगे हम gehunkikheti के बारे में। किसान भाइयों, अगर आपने भी gehunkikheti बोई हुई है और इस समय वो पचपन से साठ दिन की हो गई है और उस पर फूल आने को तैयार है, यानी कुछ समय के बाद उसमें बालियाँ निकलनी शुरू हो जाएंगी। किसान भाइयों, अगर आप gehunkikheti में पैदावार बढ़ाना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि हमारा गेहूं का जो बालियाँ निकलें वो लंबी और जो दाना बने वो पूरा भरा हुआ और चमकदार दाना, वजनदार दाना बने, तो ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो को पूरा देखें, क्योंकि इस वीडियो में हम एक ऐसा स्प्रे बताएंगे जिसका दोनों का मिक्सचर बना करके आप अगर छिड़काव अपना खेत में कर देते हो तो इससे उत्पादन तो बढ़ेगा ही, साथ में गेहूं बहुत शानदार और स्वादिष्ट होगा खाने में। तो किसान भाइयों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट और है कि मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो इसको सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि इस तरीके की वीडियो मैं बनाता रहता हूं जिससे आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। किसान भाइयों, बात करते हैं gehunkikheti के बारे में। पचपन से साठ दिन की हमारी gehunkikheti हो चुकी है और बालियां निकलने को तैयार हैं। और अगर हम चाहते हैं कि जो बालियां अच्छी और पैदावार ज़्यादा हो तो उसके लिए हमें क्या करना है, हमें लेना है जीरो जीरो बावन चौंतीस, यानी एन पी के जीरो बावन चौंतीस लेना है, जिसमें बावन परसेंट फॉस्फोरस होता है और साथ में चौंतीस परसेंट पोटास भी होता है। किसान भाइयों, बात करें इनका काम क्या है, तो जो एन पी के बावन चौंतीस है, जीरो बावन चौंतीस है, ये गेहूं की वृद्धि को अच्छी करता है, यानी बढ़वार को बढ़ाता है। तो अगर हमारा गेहूं थोड़ा सा कमज़ोर है, फसल अच्छे से नहीं हो पाई है, तो ये उसको अच्छे से वृद्धि करेगा। साथ में किसान भाइयों, एक बात होती है कि अगर पेड़ मजबूत तो फल भी मजबूत। तो इसके लिए हमें करना क्या है, हमारा जो गेहूं का जो तना है, अगर वो तना मजबूत होगा तो उस पर जो बालियाँ आएंगी वो भी अच्छी और लंबी आएंगी और उसका दाना जो होगा वो भी वजनदार होगा। तो इसलिए हमें क्या करना है, तने को भी मजबूत करना है। तो इस तने को मजबूत करने में ये स्प्रे बहुत कारगर साबित होता है। इसके अलावा फसल जब तना मजबूत हो जाएगा तो फसल गिरेगी भी नहीं, और क्योंकि हम जानते हैं अगर फसल गिर जाती है तो बहुत ज़्यादा नुकसान फसल को यानी किसानों को देखने को मिलता है। तो इस ये तने को मजबूत करता है, जिससे जो बालियां हैं वो भी अच्छी आती हैं और लंबी आएंगी। और दूसरी बात, तना मजबूत हो जाएगा तो फसल गिरेगी भी नहीं और इससे हमारा उत्पादन बढ़ जाएगा। किसान भाइयों, फास्फोरस के साथ साथ इसमें पोटास भी मौजूद होता है, जो कि रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। क्योंकि कुछ समय के बाद जैसे फसल हमारी बहुत भारी है तो फंजीसाइड का इफेक्ट होने लगता है, तो ये रोग प्रतिरोधक क्षमता के लिए भी बहुत अच्छा होता है।
किसान भाइयों, जीरो जीरो बावन चौंतीस में फास्फोरस और पोटास प्रचुर मात्रा में होने के कारण ये वनस्पतिक प्रजनन को बढ़ाता है, जिससे कि जो फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया है वो भी अच्छे से होने लगती है। और जैसी हमारी फसल पकने को होती है तो उसमें अच्छी वृद्धि होती है और साथ में जो बालियां हैं वो अच्छे से, बहुत अच्छे से पकती हैं। अब किसान भाइयों, बात करते हैं हमें कितनी मात्रा में ये लेना है। तो अगर एक एकड़ हमारी गेहूं की फसल है तो उसमें एक किलोग्राम हमें लेना है जीरो बावन चौंतीस और इसको अपने खेत में स्प्रे कर देना है। बात करते हैं इस समय बालियां बनने को बिल्कुल तैयार हैं, तो अगर इसमें हम boron भी अगर मिला लेते हैं तो boron मिलाने से जो बालियां हैं, बालियां में जो दाना होता है, दाने में जो दूध भरता है तो पूरा दाना फुल तरीके से भर जाता है, जिससे कि कोई दिक्कत नहीं होती है और हमारा दाना क्या हो जाता है, वजनदार हो जाता है। तो इसमें क्या करना है, boron के लिए सौ से डेढ़ सौ ग्राम प्रति एकड़, सौ से डेढ़ सौ ग्राम boron को लेने का फ़ायदा क्या होगा, boron जो है नए सेल का गठन करता है, साथ में जड़ में जो जड़ में जो वृद्धि होती है उसमें भी मदद करता है। और boron जो है सबसे पूरे पौधे की वृद्धि के साथ साथ अधिक उत्पादन बढ़ाने में भी सहायक है, क्योंकि ये जो दाना बनता है वो boron जो है दाने को वजनदार बनाता है और साथ में ही चमकदार बनता है, जिससे कि जो गेहूं का उत्पादन हमारा बढ़ने लगता है। तो किसान भाइयों, इन दोनों को मिला करके अगर हम अपने गेहूं की फसल में अगर स्प्रे कर देते हैं एक सही समय पर, तो जो गेहूं की जो बालियां हैं वो भी लंबी आएंगी और इससे इसके स्प्रे से जो तना है वो मजबूत हो जाएगा, जिससे जो हमारी गेहूं की फसल है वो गिरेगी नहीं। तो इस तरीके से हम अपने गेहूं के उत्पादन को बढ़ा सकते हैं। किसान भाइयों, बात करते हैं कि हमें किस समय करना चाहिए, तो ध्यान रहे पचपन से साठ दिन की जैसी हमारी फसल होती है तब हमें इसका स्प्रे कर देना चाहिए। किसान भाइयों, इस तरीके से हम अपना गेहूं का उत्पादन तो बढ़ा ही सकते हैं, साथ में जो गेहूं हमारा उत्पन्न होगा बाद में वो स्वाद में बहुत अच्छा होता है, खाने में इसकी जो रोटियां बनती हैं बहुत शानदार बनती हैं। तो इसका फ़ायदा ये भी है, तो हमारा गेहूं देखने में तो अच्छा होगा ही, खाने में भी बहुत स्वादिष्ट होगा। तो इसका फ़ायदा आप भी अपने gehunkikheti में लगा करके प्रयोग कर सकते हैं, जिससे कि गेहूं का उत्पादन आपका बढ़ जाएगा। किसान भाइयों, एक बात याद रहे, क्योंकि सर्दी का इस समय मौसम है और पाला पड़ रहा है, तो हमें थोड़ी सी नमी ज़रूर रखनी है अपनी गेहूं खेती में, तभी इसका स्प्रे करें। और इसका स्प्रे करने के बाद अगर आपने नहीं की है तो नमी बनाए रखें, तभी इसका स्प्रे करेंगे तो बहुत अच्छा उत्पादन।